हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे अपना ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम के साथ। और लास्ट वीडियो में हम लोगों ने बात करी थी थ्योरी की। आज मैं सबसे पहले मेथड के साथ स्टार्ट कर रहा हूँ जिसका नाम है north west corner method. North west corner method basically हमें एक इनिशियल बेसिक फीजेबल सॉल्यूशन बताता है ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम का। तो इसके हम डायरेक्ट न्यूमेरिकल्स पे ही चलते हैं, देखते हैं किस तरह के आते हैं और हम उसे कैसे सॉल्व करते हैं। जो एग्ज़ाम में आएंगे वो दो तरह के आएंगे, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था, बैलेंस और अनबैलेंस वाले। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि कैसे हम अनबैलेंस को बैलेंस में कन्वर्ट करते हैं, वो मैं एक बार फिर से रिपीट कर लूँगा। तो लेकिन सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं अबाउट बैलेंस वाले। सबसे पहले एक प्रॉब्लम हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं, उसके बाद आगे बात करें। आ, जैसे कि मान लो एक यहाँ पे मैंने कंपनी का एग्जांपल लिया है जिसके बेसिकली तीन सप्लाई सेंटर है, S one, S two, S three, जिसकी हमें रिस्पेक्टिव सप्लाई दी हुई है। जैसे कि एस वन की है हंड्रेड, एस टू की है थ्री हंड्रेड, एस थ्री की है थ्री हंड्रेड एंड तीन मेरे डिमांड सेंटर है A one, A two, A three, जिनकी डिमांड मेरे को इंडिविजुअली दी हुई है तीन सौ, दो सौ, दो सौ। अब basically north west corner rule मेरे को यूज़ करके एक फीजेबल सोल्यूशन इसमें प्रोवाइड करना होता है कि कैसे मैं ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम रख सकता हूँ। रूल वगैरह अप्लाई सब हम बाद में करेंगे। सबसे पहले हम लोग हम लोगों का काम होता है चेक करना कि बेसिकली जो मेरा ये बैलेंस प्रॉब्लम है या अनबैलेंस। बैलेंस अनबैलेंस के लिए कुछ नहीं करता मैं, बस डिमांड और सप्लाई का सम कर लेता हूँ। सबसे पहले सप्लाई का करते हैं hundred plus three hundred four hundred plus three hundred seven hundred. अब ऐसे ही हम लोग डिमांड का करेंगे three hundred plus two hundred five hundred, five hundred plus two hundred seven hundred. क्योंकि सेवन हंड्रेड बराबर है तो इसलिए मेरी बैलेंस प्रॉब्लम है। अब हम बेसिकली देखेंगे नॉर्थ वेस्ट रूल में हम लोग क्या करते हैं। नॉर्थ वेस्ट रूल समझ स्टार्ट करने से पहले एक बार हम डायरेक्शंस देख लेते हैं, क्योंकि बेसिकली यहाँ पे डायरेक्शंस का खेल हो रहा है। नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और ईस्ट। नॉर्थ हम लोगों का ये होता है, वेस्ट ये, तो नॉर्थ वेस्ट मेरा इस कॉर्नर में पड़ता है। तो बेसिकली ये रूल हम लोगों को क्या बोलते हैं कि जो हमारी एलोकेशन है वो हमेशा नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में जो भी सेल है उसके साथ स्टार्ट करो। अब इस क्वेश्चन में हम देखते हैं नॉर्थ वेस्ट में सबसे ज़्यादा पड़ रहा है फाइव, तो हम सबसे पहले एलोकेशन फाइव के ऊपर करेंगे। तो देखो जब भी एलोकेशन करनी हो, एलोकेशन के लिए जो भी सेल देखो उसकी रिस्पेक्टिव डिमांड और सप्लाई पे चले जाओ। जैसे कि अब बात मैं फाइव की कर रहा हूँ तो मैं फाइव के आसपास देखूंगा, फाइव की डिमांड के आसपास मेरा है थ्री हंड्रेड और यहाँ पे आ रही है सप्लाई हंड्रेड। क्योंकि सप्लाई मेरी हंड्रेड की है तो फाइव पे मैं हंड्रेड की ही सप्लाई कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा हंड्रेड। इसको हंड्रेड मैंने एलोकेट कर दिया। क्योंकि सप्लाई मेरी हंड्रेड यहाँ पे एलोकेट हो गई तो ये मेरा हो जाएगा ज़ीरो एंड थ्री हंड्रेड में से मैं हंड्रेड को माइनस करूँगा तो बचता है टू हंड्रेड। इतना समझ आया? अब क्योंकि मैं यहाँ पे ज़ीरो एलोकेट कर चुका हूँ तो मेरी इस वाली रो का काम यहाँ पे फिनिश हो गया, इसको मैं काट देता हूँ, ठीक है। उसके बाद फिर से चले जाओ नॉर्थ वेस्ट में। नॉर्थ वेस्ट में को क्या बोलते हैं, नॉर्थ वेस्ट वाला सबसे ज़्यादा बड़ा सेल। तो अब मेरा आया क्योंकि एट, तो एट पे सबसे पहले मैं करूँगा। एट में अगेन देखो सप्लाई कितनी है, डिमांड कितनी है। अब मेरी सप्लाई है तीन सौ, डिमांड है दो सौ, तो दो सौ छोटा है तो मैं इस पर दो सौ को एलोकेट कर दिया। ये काटूंगा तो हो गया ज़ीरो, यहाँ पे रह गया हंड्रेड। अब क्योंकि मेरे यहाँ पे ज़ीरो हो गया तो मैं इस वाले कॉलम को कट कर दूंगा, ठीक है। अब मैं गया फिर से नॉर्थ वेस्ट वाले के पास, सबसे पास, तो सबसे पास पड़ा फोर नॉर्थ वेस्ट में। तो नॉर्थ वेस्ट में अगेन मैं देखूंगा मेरी सप्लाई कितनी है एंड डिमांड कितनी है। सप्लाई है हंड्रेड, डिमांड है टू हंड्रेड, कम कौन सा है हंड्रेड, तो इसको भी हंड्रेड एलोकेट कर दो। हंड्रेड एलोकेट करते ही ये हो गया ज़ीरो, यहाँ पे बचा हंड्रेड। क्योंकि ये ज़ीरो हो गया, ये वाला रो कट हो जाएगा। अगेन नॉर्थ वेस्ट मेरा ये वाला आएगा, तो सेवन में थ्री हंड्रेड और हंड्रेड में छोटा कौन सा हंड्रेड, तो इसमें हंड्रेड एलोकेट कर दो, ये हो गया ज़ीरो, यहाँ पे रह गया टू हंड्रेड। क्योंकि मेरा ये वाला कॉलम ज़ीरो हो जाएगा मैं इसको कट कर दूंगा। लास्ट में एक सेल बचा, दोनों साइड टू हंड्रेड है तो आ गया टू हंड्रेड, ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो। तो इस तरह से हमने एलोकेशन कर ली। अब इसका जो फाइनल सॉल्यूशन होगा, जितने भी आ, हमने एलोकेशन और वो किया है उनका सम, क्योंकि पाँच हुई है तो बस पांचों को कर दो। सबसे पहले आएगा hundred into five plus two hundred into eight plus hundred into four plus hundred into seven plus two hundred into five. जिसको सॉल्व करोगे तो वो आ जाएगा five hundred plus sixteen hundred plus four hundred plus seven hundred plus one thousand. जिसको सॉल्व करोगे तो आएगा twenty one hundred, twenty five hundred, thirty two hundred, four thousand two hundred. तो ये इसका आंसर हो गया। ये तो था मेरा अबाउट बैलेंस वाला। अब बैलेंस के बाद हम लोग देख लेते हैं एक अनबैलेंस वाले का भी एग्जाम्पल। अनबैलेंस का एक बार एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे कि हम लोगों का सप्लाई और डिमांड का क्या सम आ रहा है। मैं साइड में लिख रहा हूँ क्योंकि मैं आगे इसी न्यूमेरिकल को सॉल्व करूँगा। तो सप्लाई का आप लोग टोटल देखोगे तो आ रहा है फोर फिफ्टी, जबकि डिमांड का टोटल देखोगे तो आ रहा है हम लोगों का फाइव हंड्रेड। दोनों के बीच फिफ्टी का डिफरेंस है। तो जैसे कि मैंने बताया था इसमें मेरे को एक डमी रो ऐड करनी पड़ेगी। तो डमी रो मैं पहले मार्क कर देता हूँ, मैं कहाँ ऐड कर रहा हूँ। ये मेरी डमी रो आई, तो मैं एस फोर मान लेता हूँ क्योंकि डमी रो है, अंदर का सब कुछ ज़ीरो एंड सप्लाई जो मेरी यहाँ पे होगी वो मैं एक तरीके से पचास मान लूँगा, ताकि ये जो मेरा दोनों का सम का टोटल है वो पाँच सौ और पाँच सौ हो जाएगा। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को फटाफट सॉल्व कर लेते हैं नॉर्थ कॉर्नर वेस्ट रूल से। फटाफट करेंगे तो सबसे पहले सिक्स, सिक्स में दो सौ और ढाई सौ में सबसे पहले जाएगा हम लोगों का दो सौ, दो सौ ले लिया, इस ये बचेगा पचास, ये हो गया ज़ीरो, क्योंकि सप्लाई यहाँ पे ज़ीरो हो गई, ये रो मैं कट कर दूंगा। नीचे गया टेन पे, टेन पे फिफ्टी और वन सेवेंटी फाइव में आएगा फिफ्टी, फिफ्टी आया तो ये हो गया ज़ीरो, ये बचा वन ट्वेंटी फाइव, क्योंकि यहाँ पे मेरी डिमांड ज़ीरो तो ये कॉलम को मैं काट दिया। फाइव पे आया hundred and one twenty five पे, तो हंड्रेड का मैं एलोकेशन करूँगा, हंड्रेड करते ही ये ज़ीरो, ये बचा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव करते ही ये वाला ख़त्म। अब एट सिक्स ज़ीरो में एट मेरा नॉर्थ वेस्ट में पड़ रहा है सबसे ज़्यादा, तो ट्वेंटी फाइव वन फिफ्टी में छोटा है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव कर दोगे, ये बचेगा वन ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा ज़ीरो, इसके ज़ीरो होते ही इस वाले का काम ख़त्म। Seventy five one twenty five में अगेन सेवेंटी फाइव है, तो यहाँ पे मैं सेवेंटी फाइव करूँगा, ये बचेगा फिफ्टी, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो होते ही ये वाला ख़त्म। लास्ट वाला दोनों साइड फिफ्टी, तो यहाँ पे फिफ्टी कर दो और ये दोनों ज़ीरो। जो जो मेरे सेल्स आ गए, सेल्स का जस्ट मैं प्रोडक्ट निकाल के ऐड करके सॉल्व कर दूंगा। ठीक है, तो इसमें मेरा लास्ट में आ जाएगा two hundred into six plus fifty into ten plus hundred into five plus twenty five into eight plus seventy five into six plus fifty into zero. इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा टू फाइव फाइव ज़ीरो, जो कि मेरा फाइनल आंसर होगा। इसके साथ हम लोगों का यहाँ पे north corner west method finish होता है। I hope आप लोगों को समझ आ गया हो। इन केस ना आया हो तो वीडियो फिर से देख सकते हैं, एंड लाइक उसके बाद भी प्रॉब्लम हो तो हम लोग व्हाट्सएप पे कनेक्ट कर सकते हैं एंड डिस्कस कर सकते हैं। Do follow us, and अगर किसी को Notes वगैरह कुछ चाहिए तो आप हम लोग की वेबसाइट से ले सकते हो, जो कि है W W W dot college tutor dot net. उसके अलावा हम लोगों का Whatsapp Group का लिंक भी डला हुआ है, जो कि मैं यहाँ पे भी डाल देता हूँ, bit dot ly slash C T underscore WhatsApp, जहाँ पे ज्वाइन कर के डाउट वगैरह ले सकते हो। एंड उसके अलावा अगर अच्छा लगे हम लोगों को सपोर्ट करना चाहो तो पेटीएम नंबर भी है, वेबसाइट का लिंक भी है, वहाँ पे कंट्रीब्यूट कर सकते हो। And just keep supporting us. Thank you.